हम अपने विश्लेषण की शुरुआत आज भारत की डूबती हुई राजधानी दिल्ली से करेंगे, जिससे अब तक 50,000 लोग प्रभावित हो चुके हैं। और दिल्ली ऐसे समय में बाढ़ के पानी में डूबी है जब भारत कल चंद्रमा पर पानी की खोज करने के लिए chandrayaan 3 मिशन को लॉन्च करने वाला है। कल यानी 14 जुलाई को दोपहर 2:35 पर भारत का chandrayaan 3 मिशन लॉन्च होगा और यह चंद्रयान 2 का फॉलोअप मिशन है जो वर्ष 2019 में असफल हो गया था। और इस मिशन का मकसद है चंद्रमा की सतह का अध्ययन करना और वहां मौजूद रासायनिक तत्वों और पानी के कणों की खोज करना। तो चंद्रमा पर तो हम पानी के कण खोज रहे हैं और दिल्ली में पानी ही पानी है। यानी आज हम चंद्रमा की सतह पर पानी की खोज करने जा रहे हैं, लेकिन हमारे देश में बाढ़ नियंत्रण को लेकर सरकारें और नेता अब तक कुछ नहीं कर पाए हैं। नीचे अगर जमीन पर आप देखेंगे तो पूरा देश पानी में ही फंसा हुआ है, जबकि हम चंद्रमा पर पानी की खोज करने के लिए जा रहे हैं। अगर आप देश की राजधानी दिल्ली को देखेंगे तो दिल्ली में यमुना नदी के आसपास के तमाम निचले इलाके आपको बाढ़ के पानी में डूबे हुए दिखाई देंगे। आज से 15 दिन पहले दिल्ली में जो यमुना नदी सूख कर काफी सिकुड़ गई थी, अब उस यमुना नदी का जलस्तर सारे रिकॉर्ड तोड़ चुका है। 10 जुलाई को इसने खतरे के निशान को पार किया था और तब से लेकर आज शाम 5 बजे तक यमुना नदी का जलस्तर 208.65 मीटर तक पहुंच चुका है और इसकी वजह से दिल्ली में यमुना नदी से जो इलाके लगे हुए हैं वहां बाढ़ का पानी प्रवेश कर गया है। जैसे ये तस्वीरें दिल्ली के उस बायोडाइवर्सिटी पार्क की हैं जहां इसी साल मार्च के महीने में G20 की एक बैठक हुई थी, लेकिन अब इस पार्क का नामो निशान मिट चुका है और यहां सिर्फ बाढ़ का पानी नजर आ रहा है। और यह स्थिति सिर्फ एक इलाके तक सीमित नहीं है। दिल्ली में वजीराबाद से ओखला बैराज तक यमुना नदी की कुल लंबाई 22 किलोमीटर है और अनुमान है कि इतने इलाके में यमुना नदी के आसपास दिल्ली के 30 से 35 लाख लोग रहते हैं और अब इन तमाम लोगों पर बाढ़ का खतरा मंडरा रहा है। और इस समय पूरी दुनिया दिल्ली की इन तस्वीरों को देख रही है और यह भी देख रही है कि भारत कहने को तो इतनी बड़ी महाशक्ति बनने का दावा करता है, लेकिन भारत की अपनी राजधानी दिल्ली बरसात को बर्दाश्त नहीं कर पाई। आज से सिर्फ 58 दिन बाद यानी 9 सितंबर को दिल्ली में G20 summit का आयोजन होने वाला है, जिसमें अमेरिका, चीन, Russia, Britain, France, Canada, Germany, Italy, Japan, Saudi Arab, दक्षिण कोरिया और ऑस्ट्रेलिया समेत कई देशों के राष्ट्राध्यक्ष दिल्ली आएंगे। और ये सारे नेता उस दिन दिल्ली के राजघाट पर भी जा सकते हैं, जो महात्मा गांधी का समाधि स्थल है। लेकिन आज राजघाट के आसपास का पूरा इलाका पानी में डूबा हुआ है।
जो रिंग रोड दिल्ली को आपस में जोड़ती है, जिस कश्मीरी गेट बस अड्डे से दूसरे राज्यों की बस सेवाएं संचालित होती हैं और जिस आईटीओ पर दिल्ली का सचिवालय है यानी दिल्ली की सरकार बैठती है, वो तमाम इलाके यमुना नदी में आई बाढ़ में डूब चुके हैं और बाढ़ का यह पानी अब लाल किले के आसपास भी सड़कों पर भर चुका है। दिल्ली में आई इस बाढ़ के दो प्रमुख कारण हैं। पहला है दिल्ली में सामान्य से ज्यादा बारिश होना और दूसरा कारण है हथनी कुंड बैराज से छोड़ा गया लाखों क्यूसेक पानी। दिल्ली में 1 जून से 11 जुलाई के बीच 268.4 मिलीमीटर बारिश हुई है, जो सामान्य से 130% ज्यादा है और इस भारी बारिश ने दिल्ली को बाढ़ के भंवर में फंसा दिया है। दूसरा कारण है हथनी कुंड बैराज से छोड़ा गया पानी। यह बैराज हरियाणा के यमुनानगर जिले में है, जहां से यमुना नदी का पानी उत्तराखंड से हरियाणा होते हुए दिल्ली पहुंचता है और इन दोनों ही राज्यों में इस बार जबरदस्त बारिश हुई है। उत्तराखंड में सामान्य से 18% और हरियाणा में सामान्य से 97% ज्यादा बारिश हुई है, जिसकी वजह से हथनी कुंड बैराज का जलस्तर खतरे के निशान को पार कर गया और इसकी वजह से इस बैराज का पानी यमुना नदी में छोड़ना पड़ा और यही पानी अब आकर दिल्ली को डुबो रहा है। सामान्य दिनों में इस बैराज से 352 क्यूसेक पानी यमुना नदी में डिस्चार्ज होता है, लेकिन अभी अलग अलग समय पर 1.5 से 3.5 लाख क्यूसेक पानी यमुना नदी में डिस्चार्ज किया गया है, जिसकी वजह से दिल्ली में यमुना नदी बहुत क्रोध में आ गई है और उसने पूरी दिल्ली को डुबो दिया है। अब यहां नोट करने वाली बात यह है कि हथनी कुंड बैराज से एक बार में 8 लाख क्यूसेक तक पानी यमुना नदी में डिस्चार्ज हो सकता है और इस बार अभी तक इसकी पीक नहीं आई है। अभी सबसे ज्यादा एक बार में 3,59,000 क्यूसेक पानी मंगलवार को यमुना नदी में छोड़ा गया था, लेकिन अब अगर ये अपने पीक पर भी पहुंच गया तो फिर आधी से ज्यादा दिल्ली बाढ़ के पानी में डूब जाएगी और अनुमान है कि तब इससे दिल्ली के 1 करोड़ लोग प्रभावित हो सकते हैं। अब चिंताजनक बात यह है कि दिल्ली में अगर इतनी खतरनाक बाढ़ आ गई तो लोगों को सुरक्षित जगहों पर शिफ्ट करने के लिए सुरक्षित जगह बचेंगी ही नहीं, क्योंकि पूरी दिल्ली पहले ही एक कमरे की तरह भरी हुई है जिसमें अब पैर रखने तक की जगह नहीं है। दिल्ली में अलग अलग सरकारें आई, लेकिन कभी किसी सरकार ने यह नहीं सोचा कि दिल्ली में जब इस तरह का पानी भरेगा या दिल्ली में जब कभी ज्यादा बरसात हो गई तो हमारे ड्रेनेज की क्या व्यवस्था है, ये सारा पानी बरसात का आखिर कहां जाएगा। और इसीलिए अगर 1-2 दिन भी बरसात हो जाती है दिल्ली में तो पूरी दिल्ली पानी में डूब जाती है। और यह हाल सिर्फ दिल्ली का नहीं है, बाकी के शहरों में जो लोग रहते हैं उन्हें खुश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप किसी भी शहर में भारत के आज चले जाइए, मेट्रो शहर में चले जाइए, छोटे शहर में चले जाइए, हर शहर का यही हाल है। अगर पानी बरस गया 2-3 दिन, तो फिर वो शहर पानी में डूब जाता है। आपने ये तस्वीरें सिर्फ दिल्ली की नहीं, बेंगलुरु की देखी होंगी, चेन्नई की देखी होंगी, मुंबई की देखी होंगी। और ये वो क्षेत्र है यानी ड्रेनेज सिस्टम का जिस पर हमारी किसी सरकार ने कभी कोई ध्यान दिया ही नहीं और हमारे देश के लोगों को ड्रेनेज सिस्टम के बारे में कोई जानकारी है नहीं। अब देखिए दिल्ली में कैसे इस पर पॉलिटिक्स होती है। तो हमारे नेता पॉलिटिक्स करना तो जानते हैं, लेकिन ये नहीं जानते कि इस पानी का करना क्या है। ये नहीं जानते कि शहर में, राज्य में, देश में अच्छी ड्रेनेज की व्यवस्था कैसे हो सकती है। ये सोचने के लिए हमारे नेताओं के पास फुर्सत नहीं है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल इस बात को शायद समझ चुके हैं, इसलिए उन्होंने विक्टिम कार्ड खेलने का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया है। एक बार फिर उन्होंने अपनी जेब से विक्टिम कार्ड निकाल लिया है। ये वाला विक्टिम कार्ड जो मैं भी अपनी जेब में लेकर आया हूं, यही विक्टिम कार्ड अरविंद केजरीवाल इस समय खेल रहे हैं। कैसे खेल रहे हैं? इस चिट्ठी के जरिए। देखिए, ये वो विक्टिम कार्ड है। ये मैं हमेशा अपने साथ रखता हूं क्योंकि ये एक बहुत बड़ा हथियार है अपनी जिम्मेदारी से बचने का। अरविंद केजरीवाल का कहना है कि यह बाढ़ हरियाणा सरकार की वजह से आई है, क्योंकि हरियाणा सरकार हथनीकुंड बैराज का पानी यमुना नदी में छोड़ रही है। और इस विषय को लेकर उन्होंने भारत के गृह मंत्री अमित शाह को चिट्ठी लिखी है, जिसमें उन्होंने कहा है कि आप हरियाणा की सरकार को कहिए कि वो अब और ज्यादा पानी ना छोड़े हथनीकुंड बैराज में, क्योंकि उसी की वजह से हम यहां दिल्ली में डूब रहे हैं। तो राजनीति यह है कि हरियाणा में है बीजेपी की सरकार, दिल्ली में है आम आदमी पार्टी की सरकार। अब अरविंद केजरीवाल को ऐसा लगता है कि हरियाणा की बीजेपी की सरकार उनके साथ राजनीति कर रही है और जानबूझकर हथनी कुंड बैराज में वो पानी छोड़ रही है। इसलिए उन्होंने ये चिट्ठी होम मिनिस्टर अमित शाह को लिखी है और अपने आप को उन्होंने विक्टिम बताया है। लेकिन सच यह है कि हथनी कुंड बैराज कोई स्टोरेज डैम नहीं है जहां पानी को रोक कर रखा जा सके। यह सिर्फ एक डाइवर्जन स्ट्रक्चर है जहां से पानी को अलग अलग दिशा में छोड़ा जा सकता है और अभी वही किया जा रहा है। लेकिन दिल्ली के मुख्यमंत्री ने इसमें राजनीति का आरोप लगाकर एक तरह से कह दिया है कि दिल्ली में यह बाढ़ हरियाणा में बीजेपी की सरकार की वजह से हो रही है। हालांकि बड़ी बात यह है कि ये जो सारे मामले होते हैं, हथनीकुंड बैराज में कैसे पानी छोड़ा जा सकता है, उस बैराज से पहले पानी को स्टोर नहीं किया जा सकता, उसमें एक क्षमता ही नहीं है, ये सारी बातें अरविंद केजरीवाल जानते हैं। आपने तो देखा होगा वो बार बार ये बात कहते हैं कि जो मुख्यमंत्री होना चाहिए, नेता होना चाहिए, प्रधानमंत्री होना चाहिए, वो पढ़ा लिखा होना चाहिए, उसे सारे विषयों की जानकारी होनी चाहिए, उसे साइंस की जानकारी होनी चाहिए, इंजीनियरिंग की जानकारी होनी चाहिए, सब चीजों की जानकारी उसे होनी चाहिए, पढ़ा लिखा नेता होना चाहिए। अब यहां सवाल यह है कि अरविंद केजरीवाल तो खुद आईआईटी से पढ़े हैं, इतने बड़े इंजीनियर हैं, आईआईटी जैसी संस्था से पढ़कर निकले हैं, इतने वर्ष हो गए उन्हें दिल्ली की सरकार चलाते चलाते। आईआईटी की पढ़ाई क्या उनके इस काम नहीं आई कि वो दिल्ली की जनता को बाढ़ से बचाने का कोई तरीका अपना सकें, दिल्ली में अच्छा ड्रेनेज सिस्टम बना सकें? या आईआईटी की पढ़ाई उनके तब काम नहीं आई जब वो ये चिट्ठी में ये बात लिख रहे हैं कि हथनीकुंड बैराज से पानी ना छोड़ा जाए और इस बैराज में ही पानी को स्टोर कर लिया जाए, जबकि वो ये बात अच्छी तरह से जानते हैं कि इस बैराज में पानी को जमा करके नहीं रखा जा सकता। ये उन्हें आईआईटी में भी पढ़ाया होगा, और अगर वो वाकई में इतने भोले हैं कि उन्हें इस बात की जानकारी ही नहीं है तो फिर हो सकता है कि आईआईटी में उन्होंने अपनी क्लास में पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, आईआईटी में उनका ध्यान पढ़ाई पर ना रहा हो और शायद तब भी उनका ध्यान राजनीति में ही रहा हो, इसलिए उन्होंने ये सारी बातें मिस कर दी। तो डिग्री तो उनके पास है, लेकिन वो ये नहीं समझ पा रहे कि इस बाढ़ का असली कारण क्या है। दिलचस्प बात यह है कि इससे पहले वर्ष 2013 में जब इसी तरह यमुना नदी में बाढ़ आई थी, पहले भी आई थी 2013 में, और तब भी दिल्ली के निचले इलाके ऐसे ही डूब गए थे। तब अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली की तत्कालीन मुख्यमंत्री शीला दीक्षित को जिम्मेदार ठहराया था और कहा था कि वो सरकार में जब आएंगे, यानी जब उनकी सरकार बनेगी, जब वो मुख्यमंत्री बनेंगे तो दिल्ली को पेरिस बना देंगे। लेकिन इसके बाद दिल्ली पेरिस तो नहीं बनी, लेकिन आज पानी पानी जरूर हो गई है। दिल्ली में पहली बार ऐसा हुआ है जब यमुना नदी का जलस्तर वर्ष 1978 यानी 45 साल पहले यमुना नदी में आई बाढ़ के जलस्तर को भी इस बार पार कर गया है। आज हमने वर्ष 1978 में दिल्ली में आई बाढ़ की कुछ तस्वीरें आपके लिए निकाली हैं, जिसमें 18 लोग मारे गए थे उस जमाने में और लाखों लोग प्रभावित हुए थे, और तब दिल्ली में वायुसेना की मदद से बाढ़ पीड़ितों तक राहत सामग्री पहुंचाई गई थी। और आज भी दिल्ली की स्थिति वैसी ही है, जिससे यह समझा जा सकता है कि इन 45 वर्षों में ऐसा कोई काम नहीं हुआ जिससे बाढ़ के मामले में दिल्ली की तस्वीर बदल सके। अब देखिए 1978 की तस्वीरें। तब जो कैमरे हुआ करते थे उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं होती थी, इसलिए तस्वीरें आपको थोड़ी थोड़ी धुंधली नजर आ रही होंगी। इनके रंग जो हैं ये भी फीके आपको दिख रहे होंगे। तब दिल्ली की सड़कों पर इस तरह तांगे चला करते थे। ये जमाना है 1978 का। उस जमाने में मारुति कार भी भारत में नहीं आई थी, तब ऐसे गाड़ियां नहीं थी, इतने टू व्हीलर्स भारत की सड़कों पर नहीं थे, क्योंकि तब भारत की जो इकोनॉमी थी वो खुली नहीं थी। लेकिन अब आप देखिए रिक्शा तांगे गाड़ियों में बदल गए, टू व्हीलर्स में बदल गए, मकान बदल गए, कैमरे बदल गए, कैमरे की तस्वीरें अब ज्यादा अच्छी होने लगी। लेकिन एक चीज जो नहीं बदली है वो है सड़क का हाल। अब आप देखिए कहां से कहां हम आ गए। तांगे के जमाने से टेस्ला के जमाने में आ गए। वो जमाना था तांगे का, आज जमाना है टेस्ला कार का, आज जमाना है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का। लेकिन बाढ़ में कोई अंतर नहीं है, दिल्ली की सड़कों में कोई अंतर नहीं है। बाढ़ में के दौरान पहले भी पानी ऐसे ही भरता था दिल्ली की सड़कों पर और आज भी ऐसे ही भरता है। अब आप देखिए, सोचने वाली बात है इन दोनों तस्वीरों में हमारे देश में कितना कुछ बदल गया तब से लेकर आज तक। जैसा मैं आपको बता रहा हूं, तब तांगे का युग हुआ करता था, बैलगाड़ी का युग हुआ करता था और आज हम चांद पर जाने की तैयारी कर रहे हैं। लेकिन दिल्ली की गलियों में, दिल्ली की सड़कों पर जैसा पानी तब भरता था वैसा ही आज भरता है। इसका मतलब यह है कि हम चाहे कितनी भी राजनीति कर लें, अरविंद केजरीवाल राजनीति कर रहे हैं, दूसरे नेता भी हो सकता है राजनीति कर रहे होंगे, लेकिन बड़ी बात यहां पर क्या है? बड़ी बात यह है कि नेताओं ने सिर्फ राजनीति की है। 1978 से लेकर अब तक ना जाने कितनी सरकारें आई हैं। ऐसा नहीं है, बीजेपी की सरकार भी आई है, कांग्रेस की सरकार भी आई है और आम आदमी पार्टी की सरकार भी आई है। लगातार भारत ने तरक्की भी की है, टेक्नोलॉजी भी आई है, हमारे पास पैसे भी बहुत आ गए हैं, सब कुछ है। लेकिन एक चीज नहीं बदली कि दिल्ली में जैसे बाढ़ पहले आती थी आज भी आती है। दिल्ली का ड्रेनेज सिस्टम जैसा पहले खराब था आज भी खराब है और दिल्ली की सड़कों पर पहले जैसे पानी भरता था 1978 में, आज भी वैसे ही भरता है। इसलिए अगर आपको किसी को कोसना है तो अपने नेताओं को कोसिए, जिन्हें दिल्ली की जनता ने हर बार बड़ी उम्मीदों के साथ वोट देकर सरकार बनाने में मदद की। और दिल्ली की जनता ने सब पार्टियों को ट्राई कर लिया। उन्होंने कांग्रेस को ट्राई किया, उन्होंने बीजेपी को ट्राई किया, उन्होंने आम आदमी पार्टी को ट्राई किया, लेकिन ये कड़वी सच्चाई नहीं बदली। अर्बन प्लानिंग से लेकर बाढ़ नियंत्रण की योजनाओं पर लाखों करोड़ रुपए खर्च हुए हैं, लेकिन दिल्ली आज भी उतने ही पानी में डूबी है जितने पानी में 1978 में डूबी हुई थी। और उस समय दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार नहीं थी। इसलिए आज हम ये भी कहना चाहेंगे, आज ये बड़ा आसान है ये कहना कि केजरीवाल ने कुछ नहीं किया, लेकिन केजरीवाल से पहले जो थे उन्होंने क्या किया। और 1978 में तो दिल्ली में जब ये मैं आपको बात बता रहा हूं, तब यहां राष्ट्रपति शासन लागू था।
1978 के बाद वर्ष 1996 में दिल्ली में एक बार और ऐसी ही बाढ़ आई। तब यहां पर बीजेपी की सरकार थी और वर्ष 2013 में जब बाढ़ आई तब यहां कांग्रेस पार्टी की सरकार थी और मुख्यमंत्री थी शीला दीक्षित। तो ऐसा नहीं है कि इस बाढ़ की वजह से सिर्फ मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ही जो है वो ही राजनीति कर रहे हैं या वो ही इसके लिए जिम्मेदार है। सच्चाई तो यह है कि दिल्ली की स्थिति 45 साल से ऐसी ही है और तब से लेकर अब तक कुछ नहीं बदला, और अगर कुछ बदला भी है तो वो है दिल्ली में यमुना नदी के आसपास का इलाका, जिसे आप इन दो नक्शों से आज समझ सकते हैं। इनमें एक नक्शा है वर्ष 1989 का, जब यमुना नदी के आसपास ज्यादा रिहाइश नहीं थी और ये लाल निशान कुछ जगहों तक ही सीमित था। ये आप देखिए, 1989 में लाल निशान आपको बहुत कम नजर आएगा। लाल जो ये वो इलाका है जो लाल रंग से आपको दिखाई दे रहा है जहां मकान बने हुए हैं, निर्मित क्षेत्र। लेकिन 2011 में यमुना नदी पर पूरी तरह से अतिक्रमण हो चुका था और अब ये लाल निशान यमुना नदी के दोनों तरफ दिखाई देते हैं और ये एक तरह का बहुत बड़ा घोटाला है जिसमें बहुत सारे सरकारी अधिकारी रिश्वत लेकर ये अतिक्रमण होने देते हैं और नेता वोटों के लालच में इस अतिक्रमण को रोकने की कोशिश कभी नहीं करते। इस पर मैं आपको एक बात और बता दूं, जो लोग दिल्ली के निवासी हैं, जो दो लोग हमारे दर्शक जो दिल्ली में रहते हैं, हमारे जो दर्शक नोएडा में रहते हैं, जो दर्शक यमुना नदी के आसपास रहते हैं, आप देखिए जो मैं आपको बात बता रहा हूं 1989 की, तब यमुना नदी के आसपास दूर दूर तक कोई मकान नहीं दिखाई देता था और यमुना नदी के आसपास जो यमुना बेसिन है उसमें निर्माण करना गैर कानूनी है, वहां आप कुछ बना नहीं सकते। लेकिन आज अगर आप यमुना नदी के आसपास चले जाएं तो यमुना नदी के बिल्कुल ठीक ऊपर कॉलोनी बस चुकी है। बड़े बड़े भवन, 3, 4, 5 मंजिला बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स आपको यमुना नदी के ठीक तट पर दिखाई देंगी। और जब आप यमुना नदी के आसपास पुल से गुजरेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यमुना नदी के तट पर एक नया शहर बस गया है। मैं आपको बात बता रहा हूं 1989 की, तब यमुना नदी के आसपास दूर दूर तक कोई मकान नहीं दिखाई देता था और यमुना नदी के आसपास जो यमुना बेसिन है उसमें निर्माण करना गैर कानूनी है, वहां आप कुछ बना नहीं सकते। लेकिन आज अगर आप यमुना नदी के आसपास चले जाएं तो यमुना नदी के बिल्कुल ठीक ऊपर कॉलोनी बस चुकी है। बड़े बड़े भवन, 3, 4, 5 मंजिला बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स आपको यमुना नदी के ठीक तट पर दिखाई देंगी। और जब आप यमुना नदी के आसपास पुल से गुजरेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि यमुना नदी के तट पर एक नया शहर बस गया है।
और यह सारा शहर अवैध है, सारा शहर इलीगल है। और जैसा मैंने आपको कहा, इसमें बड़ी बड़ी बहुमंजिला इमारतें हैं, उन इमारतों को लोगों ने किराए पर दिया हुआ है, उसमें कमर्शियल एक्टिविटीज चलती हैं। और हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट के जज यहां से हर रोज निकलते हैं, हमारे देश के मंत्री यहां से हर रोज निकलते हैं, यहां के विधायक इस इलाके से हर रोज निकलते हैं, बड़े बड़े सरकारी अधिकारी यहां से हर रोज निकलते हैं। दिल्ली के जो उपराज्यपाल हैं उन्हें भी इसकी पूरी जानकारी है। दिल्ली में कोई ऐसा सरकार से जुड़ा, प्रशासन से जुड़ा अधिकारी या नेता, मुख्यमंत्री, मंत्री, विधायक, सांसद, जज ऐसा नहीं होगा जिसे यह ना पता हो कि यमुना पर पूरी तरह से अवैध कब्जा हो चुका है। लेकिन यह सारा जो कब्जा है, इस कब्जे के लिए हजारों करोड़ रुपए लोगों ने कमाए हैं। हमारे दिल्ली के जो बड़े बड़े सरकारी अधिकारी हैं, आज आप अंदाजा लगाइए किस किस अधिकारी ने कितने कितने करोड़ रुपए कमा लिए होंगे एक एक बिल्डिंग को यहां पर बनवाने के लिए। और यह पैसा नेताओं तक जाता है, बड़े अधिकारियों तक जाता है। नेताओं को इसमें डबल फायदा होता है, एक तो वो रिश्वत का पैसा कमाते हैं, हर बिल्डिंग पर उन्हें अलग पैसा मिलता है। दूसरा, इस बिल्डिंग के जरिए जो लोग यहां रहते हैं उनके वोट भी मिलते हैं। तो नेता क्या करते हैं, पहले अवैध बिल्डिंग बनवाते हैं, उसका पैसा लेते हैं, उसके बाद उन अवैध बिल्डिंग्स में अवैध लोग रहते हैं आकर, बाहर से कोई भी आ सकता है, बांग्लादेश से भी आ सकता है, नेपाल से भी आ सकता है और आजकल तो पाकिस्तान से भी आ सकता है। फिर उन लोगों का अवैध राशन कार्ड बनवाया जाता है, अवैध आधार कार्ड बनवाया जाता है, अवैध आईडी कार्ड, वोटर कार्ड बनवाया जाता है, ताकि ये लोग वोट डाल सकें। और फिर यह सुनिश्चित किया जाता है कि चुनाव में ये सारे अवैध लोग जो अवैध मकानों में रहते हैं, ये उन नेताओं को वोट डालें। यानी नेताओं की सबसे बड़ी चांदी है, वो वोट भी लेते हैं और पैसा भी लेते हैं। और जब बाढ़ आती है तो सबसे ज्यादा परेशानी इन्हीं गरीब लोगों को होती है और सबसे ज्यादा परेशानी उन लोगों को होती है जो समय पर अपना टैक्स देते हैं, जो दिल्ली के निवासी हैं, जो शरीफ लोग हैं, जो टैक्स भरते हैं, रोड टैक्स भरते हैं, लेकिन उन्हें रोड पर चलने के लिए अब गाड़ी नहीं, नाव की जरूरत पड़ रही है। आज दिल्ली में लोग गाड़ियां नहीं ढूंढ रहे, आज दिल्ली में लोग नाव ढूंढ रहे हैं, बोट्स ढूंढ रहे हैं। ये वो लोग हैं जो समय पर अपना टैक्स देते हैं, इनकम टैक्स देते हैं, जीएसटी देते हैं, जो शरीफ नागरिक हैं, सारी कर्तव्य, सारी जिम्मेदारियां निभाते हैं। अब आप यमुना के आसपास हजारों लोग ऐसे हैं जिन्हें आज यहां से हटाना पड़ा है, विस्थापित करना पड़ा है। इसके लिए आप किसको दोषी देंगे? इन लोगों को जो ये जानते हुए भी अवैध इलाकों में यमुना के किनारे पर बैठे हुए थे, क्योंकि और ये जानते थे कि ये इलाका डूबने वाला है, या उन लोगों को जिन्होंने ये सब होने दिया और इन लोगों को इस्तेमाल किया। आज हमने 1978 के बाढ़ पीड़ितों से बात की और इन लोगों का कहना है कि दिल्ली में तब से लेकर आज तक ऐसा कोई काम नहीं हुआ जो बाढ़ नियंत्रण की स्थिति में जरा सा भी सुधार ला पाए। अब देखिए 1978 की बाढ़ जिन्होंने देखी है वो क्या बताते हैं आपको।
1978 में मैं याद है मुझे कि यहाँ फ्लड की बात हुई थी बहुत। यहाँ हमारे कोई रिलेटिव रहते थे, तो मुझे पता लगा कि फ्लड है, तो मैं अपनी मदर के साथ 3-4 दिन बाद आई थी सिचुएशन देखने, क्योंकि वो बोल रहे थे हमारा घर बुरी हालत में है। फर्स्ट फ्लोर उनकी बहुत डैमेज हो गई थी, सारी जितनी भी उनकी एसेसरीज थी सब कुछ बेकार हो गई थी, टीवी वगैरह सब कुछ। तो मैं उनके साथ आई थी तो बहुत बुरी कंडीशन थी उनके घर की।
पानी तो उस टाइम भी ये जीपीओ है ना, ये भरा हुआ था, क्योंकि हमने यहाँ से सारी गाय ले जाकर जीपीओ पे बांधी थी, गाय और भैंस। तो पानी तो उस टाइम भी ऐसे ही भरा हुआ था।
और ये रिंग रोड उस समय था,
ये रिंग रोड भी उस टाइम था, मगर ये सारा ज्यादा हो गया ना चौड़ा। पहले ये छोटा था, अब ये बहुत चौड़ा हो गया है।
निगमबोध घाट उस समय भी था।
हाँ, वो तो ये तो बहुत पुराना है, वो तो सारे में ही भरेगा ना, जमुना जी की झील जिधर से जमुना जी जाएगी उधर से बढ़ता ही चला गया।
इसमें भी पानी भर गया था।
अब बताइए इन लोगों की क्या गलती है? ये दिल्ली के नागरिक हैं, हर चुनाव में वोट डालते हैं, हर बार टैक्स देते हैं हर साल, लेकिन उस समय की जो सच्चाई है तब भी लोग अपने कंधों पर अपने छोटे बच्चों को बैठाकर इन डूबती हुई सड़कों से पार जा रहे थे और आज भी लोग अपने छोटे बच्चों को अपने कंधे पर बैठाकर सड़कों में भरे पानी से संघर्ष करते हुए सड़क पार कर रहे हैं। तो 1978 और 2023 में कोई फर्क नहीं आया और आज आप अपने देश के नेताओं को इसके लिए धन्यवाद दे सकते हैं कि उन्होंने देश की जनता को, दिल्ली की जनता को इतने वर्षों तक, दशकों तक मूर्ख बनाया। बाढ़ की वजह से रविवार तक दिल्ली के सभी स्कूल कॉलेजों को अब बंद रखने का फैसला किया गया है। हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड से दिल्ली के बीच जो इंटर स्टेट बसें चलती हैं, अब उनका जो टर्मिनेटिंग पॉइंट है वो कुछ दिन के लिए कश्मीरी गेट बस अड्डा बंद कर दिया गया है और इसकी जगह ये बसें दिल्ली हरियाणा के सिंघू बॉर्डर से चलेंगी। इसके अलावा बाढ़ के दौरान दिल्ली में ऐसे ट्रकों की एंट्री पर प्रतिबंध लगा दिया गया है जो आवश्यक सेवाओं में नहीं आते और इस बाढ़ की वजह से दिल्ली में पानी का संकट भी पैदा हो सकता है, क्योंकि सरकार ने बाढ़ की वजह से दिल्ली के 3 बड़े वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स को भी बंद कर दिया है और यमुना बैंक मेट्रो स्टेशन पर भी एंट्री और एग्जिट गेट्स अभी बंद कर दिए गए हैं, तो आप मेट्रो भी नहीं ले सकते। और एक और बात जो अभी आज हमने आपको बताई नहीं है, जिसके लिए आपको तैयार रहना है, वो ये कि अब आने वाले दिनों में आप महंगाई के लिए तैयार हो जाइए। टमाटर अब पहले ही महंगा था, अब ऐसा बताया जा रहा है कि टमाटर के भाव दिल्ली में 150 से 200 रुपए किलो हो चुके हैं। इसके बाद सब्जियां महंगी होंगी, बाकी की चीजें भी महंगी होंगी।
इस वक्त मैं लाल किले के पीछे वाले हिस्से में, पिछले हिस्से में मेरी मौजूदगी और संजय मैं चाहूंगी यहाँ की तस्वीरें आप दिखाएं। सबसे पहले तो नीचे कितना ज्यादा फ्लो है, ये लाल किला आपको दिखाई दे रहा है, ऊपर सिक्योरिटी के कड़े इंतजामात, लेकिन नीचे अगर आप देखेंगे तो ऐसा लग रहा है कि यमुना का पानी सब कुछ यहाँ से बाहर ले जाने के लिए बेकरार नजर आ रहा है। जहां तक आप नजर दौड़ाएंगे सिर्फ पानी ही पानी दिखाई देगा। एक बस जो बीच में खराब हो गई थी बच्चों की, वो बस बीच में ही पानी में डूबी हुई आपको इन तस्वीरों में दिखाई दे रही है। इसके जरिए हम समझ सकते हैं कि राजधानी दिल्ली में हालात कितने ज्यादा भयावह होते हुए चले जा रहे हैं।
इस वक्त हम विजय घाट पे हैं, जहां पे आप देखिए कि किस तरह से पानी का जो स्तर है वो कमर के ऊपर है। रिंग रोड और घाट के बीच में कुछ फासला नहीं रह गया, सब दरिया बन गया है। यहाँ पे दूर दूर तक डिवाइडर से लेके कुछ नजर नहीं आ रहा है और पानी का फ्लो एक तरीके से बिल्कुल काफी तेज है। इधर श्री राम जानकी मंदिर है, जो आप देख रहे हैं कि मात्र आपको एक जो बोर्ड है सिर्फ वो नजर आएगा।
पूरा मंदिर पूरा बुड़ गया है और हम लोग निकल नहीं पाए, न निकलने का चांस है। टावर के ऊपर हम लोग चढ़े हुए हैं, टावर है, टावर के ऊपर चढ़े हुए हैं।
हम इस वक्त मौजूद हैं पुराना गढ़ी मांडू में। तस्वीरें आपको दिखाना चाहेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर पूरी कॉलोनी पानी से लबालब डूबी हुई है। तमाम जितने भी लोग यहाँ पर पशुओं को निकालने की कोशिश कर रहे हैं, खुद यहाँ पर अपने आप जितने भी यहाँ पर जो लोग रहते हैं वो अपने पशुओं को खुद तैर करके अपनी जान जोखिम में डाल के पशुओं को बाहर निकाल रहे हैं ताकि उनकी जान भी जो है वो बच सके। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चारों ओर पानी ही पानी इस वक्त जो है वो लबालब नजर आ रहा है। लोग आधे से ज्यादा पानी के अंदर इस वक्त जो है वो डूबे हुए हैं। प्रशासन की तरफ से जो मदद यहाँ पर मिलनी चाहिए थी इन लोगों को अब तक जो है वो मदद नहीं मिल पाई है।
देखिए, ये पूरा इलाका मयूर विहार का यमुना पुस्ता इलाका है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पीछे आपको टेंट्स दिखाई देंगे जो डूब गए, झुग्गियां दिखाई देंगी जो डूब गई हैं। जिंदगी अस्त व्यस्त हो गई है, घरों से अब जो आसियाना है वो सड़कों पे आ गया है।
2010 में बाढ़ आई थी, उससे भी ज्यादा भयंकर पानी है। 2010 में 13 में जो बाढ़ आई थी उससे भी ज्यादा पानी है।
काफी सामान थे घर में, जो सामान होते हैं बर्तन वासन सब बह गई।
यमुना के खादर इलाके में इस वक्त यमुना का जो जल स्तर है वो काफी भरा हुआ है। आप पूरा चारों तरफ स्थिति देख रहे हैं कि किस तरीके से 7 से 8 फीट ऊंचाई तक ये पूरा जल स्तर यहाँ पर फैला हुआ है। तक की टीम यहाँ पर मौजूद है ग्राउंड जीरो पर। और ये देखिए, दो लोग जो हैं यहाँ अपना सामान बचाने के चक्कर में यहाँ पर ये लोग मौजूद हैं और इनको अब यहाँ रेस्क्यू बोट के जरिए किया जा रहा है।
1978 से लेकर 2023 में तो कोई बदलाव नहीं आया। टेक्नोलॉजी बदल गई, गाड़ियां बदल गई, आपकी तनख्वाह बदल गई, आपके टीवी बदल गए, मोबाइल फोन अब आपके हाथ में आ गए, इंटरनेट आ गया, फेसबुक आ गया। 1978 में ये कुछ भी नहीं था। अब आपको भविष्य की तस्वीर दिखाते हैं। भविष्य में अगर आप दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, बेंगलुरु जैसे शहरों में रहते हैं तो अब आपको कारों की बजाय इस तरह की गाड़ियों की आवश्यकता पड़ेगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस द्वारा तैयार की गई ये तस्वीरें आपको भारत के बड़े बड़े शहरों का भविष्य दिखा रही हैं। ये तस्वीरें एआई ने तैयार की हैं, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जरिए तैयार की गई हैं। और हो सकता है आने वाले वर्षों में आपको दफ्तर जाने के लिए, काम पर जाने के लिए इस तरह की गाड़ियों की आवश्यकता होगी। अगर आप टू व्हीलर भी ले रहे हैं तो आपको इस तरह के टू व्हीलर्स लेने होंगे। तब जो ऑटो हैं, थ्री व्हीलर्स हैं या ई रिक्शाज हैं, वो इस तरह के होंगे। जो आप जिस बाइक या स्कूटी पर जाते हैं वो इस तरह से चलेगी, जो आपकी तस्वीरों, जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। इसलिए अब तैयार हो जाइए। अब अगली बार जब आप ये सोचें कि आपको कौन सी कार लेनी है, कौन सी गाड़ी लेनी है, कौन सी बाइक लेनी है, तो इन तस्वीरों पर भी ध्यान दीजिए। और मुझे यकीन है कि कुछ ही वर्षों के बाद बहुत सारी ऐसी नई कंपनियां आ जाएंगी जो आपको इस तरह की गाड़ियां बेचेंगी और आपको यह बताएंगी कि ये ऐसी गाड़ियां खरीदिए जो कि सड़कों पर भी चलेंगी और पानी पर भी तैरेंगी। और अब तो हम चंद्रयान लॉन्च करने वाले हैं कल, बहुत जल्द भारत चंद्रमा पर पहुंच जाएगा और थोड़े दिनों के बाद हो सकता है लोग भी चंद्रमा पर छुट्टी मनाने के लिए जाने लगें। आज अगर आप दिल्ली की सड़कों पर चलेंगे और अगर आप चंद्रमा की सतह पर चलेंगे तो आपको लगेगा आप एक ही जगह पर हैं। दिल्ली की बहुत सारी सड़कें आज ऐसी हैं जो चंद्रमा की सतह की तरह ही गड्ढों वाली हैं, ऊबड़ खाबड़ हैं। आप चाहें तो चंद्रमा का मजा दिल्ली की सड़कों पर ही ले सकते हैं। आचार्य धीरेंद्र शास्त्री का, बागेश्वर धाम के आचार्य धीरेंद्र शास्त्री का एक Black and White interview दिखाएंगे, जिसमें उन्होंने केदारनाथ में रील्स बनाने वाले युवाओं को सलाह देते हुए कहा है कि तीर्थ स्थलों पर वीडियोस बनाना उचित नहीं है। और इस इंटरव्यू में मैंने पंडित धीरेंद्र शास्त्री से उनकी शिक्षा, उनकी हर महीने की आय और हिंदू राष्ट्र पर भी कई सवाल पूछे हैं। ये पूरा इंटरव्यू आप बहुत जल्द हमारे विशेष कार्यक्रम सीधी बात में देख पाएंगे, लेकिन आज उस इंटरव्यू के कुछ अंश हम आपको दिखा रहे हैं आचार्य धीरेंद्र शास्त्री के साथ।
आपके जीवन को तीन भागों में अगर बांटें, पहला भाग जब आप गुमनामी के दौर में थे, दरिद्रता। दूसरा भाग जब आंशिक रूप से सफलता आपको मिल रही थी, यानी अपने क्षेत्र में आप अच्छा कर रहे थे, बुंदेलखंड में एक धर्मगुरु के तौर पर आपकी पहचान थी। लेकिन ये जो तीसरा आपके जीवन में फेज है, ये हमें लगता है कि सबसे अभी तक अब आप you are shining like a bright star, मतलब आप एक तारे की तरह इस समय चमक रहे हैं।
प्रारंभ से लेकर जीवन में अभी तक के लक्ष्य तक गुरु कृपा और हनुमान जी की कृपा है। इन सब का श्रेय बागेश्वर हनुमान जी और हमारे दादा गुरु जी को जाता है। यूं कहें कि उन्होंने निमित्त मात्र हमें चुना है और वो सनातन के लिए कुछ करवाना चाहते हैं तो कर वह रहे, बोल भी वो रहे, बस करने वाले निमित्त हम दिखाई पड़ रहे हैं। तो पहले शायद हम अपने लिए मांगते थे इसलिए सीमित थे, अब पूरे विश्व के लिए और राष्ट्र सनातन हिंदुओं के लिए मांग रहे हैं, इसलिए शायद लगता है असीमित हो।
पिछले एक साल में आपको अपने अंदर भी बदलाव एक देखने को मिला है। मैंने Black and White में आखिरी बार कुछ महीने पहले जब आपसे बात की थी, उस समय में और आज के समय में भी बहुत अंतर आ चुका है। आपको याद होगा आपका जो स्टेटस था उसमें भी बहुत अंतर आ चुका है। तो क्या आपको ऐसा लगता है उस समय में और अब में आपका जो सोच है, विचार है, उसका भी विस्तार हुआ है?
जब आपसे प्रथम बार चर्चा हुई थी तब विवादों में घिरे थे, अब संवादों में घिरे। अब संवाद पर चर्चा होती है, पहले विवाद पर चर्चा होती थी। इतना बदलाव आया।
आपको याद होगा जब हमारी पहली मुलाकात हुई थी, आप हमारे साथ लाइव जुड़े हुए थे और हमने कहा था आप you are a good speaker, <laughs> और आप पूछ रहे थे कि इसका गुड स्पीकर का मतलब क्या है।
अर्थ क्या, मतलब क्या? <laughs> जी, हमारी अंग्रेजी बहुत जीरो है और हम बहुत ही ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं, पर इतने पढ़े लिखे हैं कि अपना काम चला लेते हैं।
तो उस दिन लोगों ने क्या बताया आपको जब आप पूछ रहे थे?
बाद में बताया कि आप बहुत अच्छे वक्ता हैं, ऐसा लोगों ने आपके कहने के बाद फिर हमने पूछा तो वो सामने खड़े हुए थे जो कैमरामैन, आपके ही कैमरामैन, आपकी टीम से हमने पूछा था। तो एक हमारी टीम के खड़े थे सदस्य, तो हमने पूछा कि you are a good speaker का अर्थ मतलब क्या होता है?
अच्छा,
उन्होंने कहा कि बहुत अच्छा वक्ता। तब भी हम कंफ्यूजन में थे, ये हमारे लिए कह गए या अपने लिए। <laughs> लेकिन फिर बाद में जब हमको एक सज्जन ने समझाया तो हमारी समझ में आया। तो वो विवाद का विषय था, आज संवाद।
27 साल आपकी कुल उम्र है और 27 साल में आप हिंदुत्व के पोस्टर बॉय बन गए हैं। आप हमेशा से यही चाहते थे?
बिल्कुल भी नहीं, एक सिपाही बनना चाहते हैं। आज भी हमारा सपना है। हमें कोई ब्रांड नहीं बनना है, हमें कोई पोस्टर बॉय उनको बनने की ललक होती है जिन्हें यश पाना हो, जिन्हें पॉलिटिक्स में जाना हो, या फिर जिन्हें उसके सदियों तक उस स्थान के नाम की आकांक्षा हो। हमारी ऐसी कोई निजी आकांक्षा नहीं, हमारी सिर्फ एक ही ड्रीम, एक ही लक्ष्य है, सनातन, सनातनी जागृति, सनातनी हिंदुओं में एकता।
हनुमान जी को लेकर <clears throat> जो उसका व्यवसायीकरण हो रहा है आजकल, फिल्म वाले फिल्में बेच रहे हैं, नेता राजनीति में बेच रहे हैं, नेता उनके नाम पर वोट मांग रहे हैं, इस पर आपको कैसा लगता है?
हनुमान जी के चित्र को बेच करके या चित्र को दिखा करके हम अपनी ब्रांडिंग करें तो ये मूर्खता होगी। हनुमान जी के चरित्र को जीवन में उतार करके लोगों के जीवन में चरित्र पहुंचाएं तो ये हमें लगता है कि बहुत ही अच्छा है। हनुमान जी को विक्रय कर रहे या नहीं कर रहे इस पर तो हम कह नहीं सकते हैं, लेकिन कोई अगर हनुमान जी का नाम धोखे से भी ले रहा है तो अच्छा है, क्योंकि हनुमान जी पवन पुत्र हैं और पवन तो सबको आवश्यक है।
आजकल आपने देखा होगा रील्स का जमाना है, वीडियोस का जमाना है, लोग केदारनाथ भी जाते हैं तो वीडियो बनाने जाते हैं, रील्स बनाने जाते हैं। और बहुत बार अब ये मुद्दा हमने भी उठाया था कि जब आप मंदिरों में जाते हैं, खासतौर पर केदारनाथ, बद्रीनाथ, तो आप आस्था की वजह से जा रहे हैं या रील्स बनाने की वजह से जा रहे हैं? इस पर आपको क्या लगता है?
मंदिर, देवालय, तीर्थस्थल, <clears throat> धाम, गुरु स्थान प्रदर्शन का विषय नहीं है, दर्शन का विषय है। वहां चित्र मत खींचो, परमात्मा का चरित्र खींचो। और हमें यह लगता है ठीक कि करोड़ों की संपत्ति पाने की वजह, करोड़ों का अध्यात्म पाने की वजह 2 रुपया की नाचती हुई फोटो के चक्कर में व्यक्ति देवालय जाना व्यर्थ गवा देता है। इसलिए प्रत्येक साधक को, प्रत्येक दर्शनार्थी को, प्रत्येक श्रद्धालु और भक्त को देवालय जाना चाहिए और सनातनी हिंदुओं को शनिवार और मंगलवार तो जाना चाहिए, पर चित्र के लिए नहीं, चरित्र के लिए।
फिल्में जो आ रही हैं, बॉलीवुड की जो फिल्में आ रही हैं, उन फिल्मों को लेकर एक के बाद एक कुछ ना कुछ विवाद होता ही रहता है। और सबसे ज्यादा जो विवाद है, या मैं ये कहूंगा कि एक ही चीज को लेकर विवाद है, और वो है धर्म को लेकर। धर्म को लेकर जो आस्थाएं हैं लोगों की, वो आज बड़ी बहुत सेंसिटिव हो गए हैं लोग। आपने देखा होगा जब पठान आई उस समय भी लोग बड़े आहत हुए, फिर आदि पुरुष आई उस समय भी लोग बड़े आहत हुए, और अब बात बात पर लोग कहते हैं इस फिल्म में ऐसा, इस फिल्म में ऐसा, हम आहत हो गए।
होना चाहिए।
हमारे पास जब कोई पढ़ा लिखा आता है और वो कहता है कि आप हमारी समझ से बाहर हैं, तो हमें बहुत प्रसन्नता होती है कि कोई पढ़ा लिखा व्यक्ति हमें समझने आया है। और भारत में अगर कोई समझदार व्यक्ति समझ करके जाग कर इस प्रकार की बात कर रहा है तो बहुत अच्छा है। फिल्में कई दशकों तक अपनी छाप छोड़ करके जाती हैं। सन 80 से 90 के मध्य में एक फिल्म आई थी संतोषी माता। जब संतोषी माता फिल्म आई थी तो शुक्रवार को टमाटर की बिक्री बंद हो गई थी, खटाई बिकना बंद हो गया था। तो सदियों तक ये छाप छोड़ती हैं हमारे मन और मस्तिष्क पर। और अगर आज हम लोगों ने छूट दी, आज तक जो बॉलीवुड ने हमारे लोगों के साथ अत्याचार किया कि गुंडा जितने भी दिखाए वो तिलकधारी दिखाए, महात्मा दिखाए तो पाखंडी दिखाए, और भगवान दिखाए तो भगवान के दर पर आस्था टूटती दिखी।
अब हम आपको चांद पर लेकर चलेंगे, क्योंकि भारत का मिशन chandrayaan 3 कल लॉन्च होगा और इसका काउंटडाउन शुरू हो चुका है। वर्ष 2019 में भारत का चंद्रयान 2 मिशन पूरी तरह से सफल नहीं हो पाया था, इसलिए अब पुरानी गलतियों को सुधारते हुए इस मिशन में काफी बदलाव किए गए हैं और उम्मीद है कि चांद पर पहुंचने का भारत का सपना इस बार पूरा हो जाएगा। आज इसरो के वैज्ञानिकों ने आंध्र प्रदेश के तिरुपति मंदिर में जाकर इस लॉन्चिंग के लिए भगवान का आशीर्वाद लिया और इससे पहले इस मिशन की लॉन्च रिहर्सल भी की, जो पूरी तरह से सफल रही। और अब कुछ देर पहले इसरो ने chandrayaan 3 का एक कर्टन रेजर वीडियो जारी किया है, जो भारत के इस अभूतपूर्व और बहुत बड़े मिशन के बारे में पूरी जानकारी देता है। इसलिए पहले आप ये वीडियो देखिए।
Instead of success-based design in Chandrayaan 2, we are doing a failure-based design in Chandrayaan 3. What all can fail and how to protect it. So this is the approach that we have taken. So for that we did many things. One, we expanded the area of landing half a kilometer by half a kilometer to 4 kilometer by 2.5 kilometer. Anywhere it can land. So it doesn't limit you to target a specific point.
Chandrayaan 3 को 14 जुलाई यानी कल आंध्र प्रदेश में श्री हरिकोटा के सतीश धवन सेंटर से दोपहर 2:35 पर लॉन्च किया जाएगा। और इस बार chandrayaan 3 का लॉन्च व्हीकल बहुत ही खास होगा, बहुत अलग होगा। लॉन्च व्हीकल का मतलब होता है वो रॉकेट जो इस अंतरिक्ष यान को पृथ्वी की कक्षा में स्थापित करेगा और इस रॉकेट को LVM3 rocket कहते हैं। और चंद्रयान 2 का लॉन्च व्हीकल भी यही रॉकेट था, यानी वही रॉकेट इस मिशन 3 को भी लेकर जाएगा। यह पूरा मिशन लगभग 2 महीने तक चलेगा, जिसमें 14 जुलाई को लॉन्चिंग के दौरान रॉकेट के जरिए चंद्रयान 3 को पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया जाएगा। इसके बाद चंद्रयान 3 रॉकेट से अलग हो जाएगा और यह पृथ्वी की कक्षा के चारों तरफ तब तक चक्कर लगाएगा जब तक कि यह चंद्रमा की कक्षा के 100 किलोमीटर के दायरे में नहीं पहुंच जाता। इसरो का अनुमान है कि इस नए अंतरिक्ष यान को चंद्रमा की कक्षा में पहुंचने में 1 महीने का समय लग सकता है और जब एक बार यह चंद्रमा की कक्षा में पहुंचेगा तो इसके बाद ये चंद्रमा के चारों तरफ चक्कर लगाना शुरू करेगा और ऐसा करते हुए ये लैंडिंग साइट के पास पहुंच जाएगा और ये लैंडिंग साइट चंद्रयान 2 की लैंडिंग साइट से अलग होगी। यानी चंद्रयान 2 ने जहां लैंड करने की कोशिश की थी, चंद्रयान 3 उससे अलग साइट पर लैंड करेगा। चंद्रयान 2 ने चंद्रमा के दक्षिण ध्रुवीय क्षेत्र यानी साउथ पोल में 70.9 डिग्री के अक्षांश पर क्रैश लैंडिंग की थी, जबकि चंद्रयान 3 साउथ पोल में 69.36 डिग्री के अक्षांश पर लैंड कर सकता है। इस लैंडिंग से पहले चंद्रयान 3 का लैंडर और रोवर इसके प्रोपल्शन मॉड्यूल से अलग होंगे और इस घटना के बाद सारा काम इस अंतरिक्ष यान के लैंडर और रोवर का होगा। लैंडर इस अंतरिक्ष यान का वो हिस्सा है जो चंद्रमा की सतह पर इसे लैंड करवाएगा और रोवर वो हिस्सा है जो लैंडिंग के बाद चंद्रमा की सतह पर घूमकर चंद्रमा की सतह का अध्ययन करेगा। ये एक तरीके से आप समझ लीजिए एक छोटी सी गाड़ी है और इसके लिए इस रोवर में पहले की तरह ही 6 पहिए लगाए गए हैं। जैसे मैंने आपको कहा ये गाड़ी की जैसा होगा, एक जैसे आप समझ लीजिए कि एक रोबोट जैसा, जिसमें 6 पहिए लगे होंगे और फिर ये चंद्रमा की सतह पर घूमेगा। वर्ष 2019 के चंद्रयान 2 मिशन के दौरान भारत इसमें लगभग सफल हो गया था, लेकिन उस दौरान हम लैंडिंग में चूक गए थे। वो जो हमारा मिशन था वो ठीक से लैंड नहीं कर पाया। और ये लैंडिंग दो तरह की होती है, एक होती है सॉफ्ट लैंडिंग और दूसरी होती है हार्ड लैंडिंग। सॉफ्ट लैंडिंग में अंतरिक्ष यान सुरक्षित चंद्रमा की सतह पर उतरकर काम करने लगता है, लेकिन हार्ड लैंडिंग में कई बार ये अक्सर क्रैश हो जाता है और पिछली बार यही हुआ था। लेकिन इस बार चंद्रयान 2 जैसी कोई गलती ना हो, इसके लिए इसरो ने चंद्रयान 3 में कई बड़े और महत्वपूर्ण बदलाव किए हैं, यानी अपनी गलतियों से सीखा है। पिछली बार चंद्रयान 2 के प्रोपल्शन मॉड्यूल में खामी का पता चला, इसमें क्या खराबी थी उसका पता लगाया गया। यह मॉड्यूल चंद्रमा की सतह से 100 किलोमीटर ऊपर लैंडर और रोवर से अलग होता है, लेकिन पिछली बार इसने लैंडिंग से पहले ही लैंडर की गति बढ़ा दी थी, जिसकी वजह से चंद्रयान 2 चंद्रमा की सतह पर तेजी से टकराया और क्रैश हो गया, जबकि उसे सॉफ्ट लैंडिंग करनी थी। लेकिन क्योंकि गति बहुत बढ़ गई उसकी वजह से सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई, हार्ड लैंडिंग हुई। आप ये कह सकते हैं कि एक तरीके से ये टकरा गया और उसके बाद नष्ट हो गया। लेकिन इस बार इसमें कुछ बदलाव किए गए हैं ताकि ऐसा ना हो। इसके अलावा जिन पैरों पर चंद्रयान 3 चंद्रमा की सतह पर उतरेगा उन पैरों को इस बार ज्यादा मजबूत बनाया गया है और इसके लिए इसरो की टीम ने मौजूदा लैंडर को हेलीकॉप्टर और क्रेन से गिराकर भी टेस्ट किया ताकि यह पता लगाया जा सके कि अगर लैंडिंग के दौरान ज्यादा गति से यह लैंडर चंद्रमा की सतह पर उतरता है या टकराता है या गिर जाता है तो वो इस दबाव को आसानी से सह पाएगा या नहीं। तो इसके लिए उन्होंने पहले इसको अलग अलग चीजों से टकराकर गिराकर टेस्ट किया। चंद्रयान 2 और इसके ऑर्बिटर के बीच संपर्क के लिए पहले इसमें एक विशेष कैमरा लगाया गया था, लेकिन अब इन कैमरों की संख्या चंद्रयान 3 में 1 से बढ़ाकर 2 कर दी है। इसी तरह सॉफ्ट लैंडिंग के लिए चंद्रयान 3 की लैंडिंग वेलोसिटी स्पीड को भी बढ़ा दिया गया है। पहले ये स्पीड 2 मीटर पर सेकंड थी, लेकिन अब ये 3 मीटर पर सेकंड होगी। लैंडिंग वेलोसिटी स्पीड का मतलब होता है किस गति से कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे आता है यानी लैंड करता है। प्राइमरी लैंडिंग में परेशानी आने पर चंद्रयान 3 को दूसरे साइट पर भी लैंड कराया जा सके और इसके लिए इस अंतरिक्ष यान की ईंधन क्षमता को भी इस बार बढ़ा दिया गया है। इससे होगा यह कि अगर इसरो को लगता है कि चंद्रयान 3 को तय समय के मुताबिक चंद्रमा की सतह पर लैंड नहीं कराना चाहिए तो फिर इसकी लैंडिंग साइट बदली जा सकेगी और यह कुछ और समय तक ऊपर घूम सकेगा। ऐसा भी माना जाता है कि चंद्रयान 2 के लैंडर में 5 थ्रस्टर इंजन्स लगे हुए थे, जिनकी वजह से इसकी सॉफ्ट लैंडिंग में गड़बड़ी हुई। इसलिए चंद्रयान 3 में थ्रस्टर इंजन्स की संख्या अब घटाकर 5 से 4 कर दी गई है, यानी एक इंजन कम कर दिया गया है और जो सेंट्रल थ्रस्टर इंजन था अब उसे हटा दिया गया है। चंद्रयान 3 में सोलर पैनल्स की संख्या भी पहले के मुकाबले बढ़ाई गई है ताकि अगर गलत दिशा में भी चंद्रयान 3 लैंडिंग करता है तो उसे सूर्य की किरणें मिलती रहें और चंद्रयान 3 इन सूर्य की किरणों से पूरी शक्ति लेकर, एनर्जी लेकर काम करता रहे। हालांकि चंद्रयान 2 और चंद्रयान 3 में जो चीजें पहले जैसी हैं उनमें लैंडर और रोवर का नाम प्रमुख है। लैंडर का नाम पहले भी विक्रम था, इस बार भी हमारे लैंडर का नाम विक्रम ही है और रोवर का नाम पहले प्रज्ञान था, इस बार भी प्रज्ञान ही है। तो ये विक्रम और प्रज्ञान, ये अब आप समझ लीजिए ये दो आपके दोस्त हैं और ये इस चंद्रयान को चंद्रमा तक ले जाने में और इस मिशन को पूरा करने में मदद करेंगे। तो एक आपके दोस्त का नाम है विक्रम, दूसरे का नाम है प्रज्ञान।
विक्रम नाम डॉक्टर विक्रम साराभाई से लिया गया है, जो भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक माने जाते हैं। और प्रज्ञान नाम संस्कृत भाषा से लिया है, जिसका मतलब होता है विजडम यानी बुद्धिमत्ता। और क्योंकि रोवर ही चंद्रमा की सतह पर रासायनिक तत्वों, मिट्टी और पानी के कणों जैसे प्राकृतिक संसाधनों को खोजेगा, देखेगा, उनका अध्ययन करके ऑर्बिटर और फिर ऑर्बिटर से इसरो को जानकारी भेजेगा, इसीलिए इसका नाम प्रज्ञान रखा गया है। इसके अलावा इस मिशन का लक्ष्य है चंद्रमा पर आइस मॉलिक्यूल्स का अध्ययन करना और यह समझना कि क्या भविष्य में चंद्रमा की सतह से दूसरे ग्रहों का अध्ययन हो सकता है। पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी 3,84,403 किलोमीटर है और chandrayaan 3 मिशन का कुल बजट है 615 करोड़ रुपए। यानी इस हिसाब से इस मिशन की जो लागत है वो है 16,000 रुपए प्रति किलोमीटर। और यह राशि रशिया, चीन और अमेरिका के चंद्रमा पर भेजे गए लैंडर मिशन से काफी कम है। हमारा जो मिशन है वो सबसे सस्ता है। भारत अगर इस मिशन में सफल हो गया तो हम ऐसा करने वाले दुनिया के चौथे और चंद्रमा के साउथ पोल पर अंतरिक्ष यान को लैंड कराने वाले दुनिया के पहले देश बन जाएंगे। भारत की सबसे बड़ी उपलब्धि यही है कि जो काम अब तक नासा नहीं कर पाया वो काम भारत का इसरो कर रहा है। अमेरिका, रशिया और चीन ने अपने जो अंतरिक्ष यान चंद्रमा की सतह पर उतारे हैं, उन सभी यानों ने चंद्रमा के इक्वेटोरियल रीजन में लैंडिंग की थी। यह चंद्रमा का वो हिस्सा होता है जो चंद्रमा के मध्य क्षेत्र और मध्य रेखा के आसपास होता है और यहां सूर्य की किरणें भी पड़ती हैं। लेकिन भारत जिस साउथ पोल पर अपने chandrayaan 3 की सॉफ्ट लैंडिंग कराना चाहता है, उस इलाके पर सूर्य की किरणें नहीं पड़ती और यहां बड़ी बड़ी खाई हैं, बड़े बड़े गड्ढे हैं और यहां का तापमान -230 डिग्री सेल्सियस तक रहता है। भारत का पहला चंद्रयान मिशन वर्ष 2008 में लॉन्च हुआ था, जो 95% सफल रहा था और चंद्रमा की जिस सतह पर यह क्रैश हुआ था उस जगह का नाम तब यूपीए की सरकार में भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के नाम पर जवाहर पॉइंट रखा गया था। तो इसलिए अब जवाहरलाल नेहरू का नाम चंद्रमा तक है और चंद्रमा पर भी एक जगह है जिसे जवाहर पॉइंट कहते हैं। ये वो दौर था जब अंतरिक्ष में भारत की कामयाबी का भी राजनीतिकरण शुरू हुआ, लेकिन अब भारत चंद्रमा से जुड़ी अपनी खोज में ऐतिहासिक क्रांति लाने जा रहा है। और बड़ी बात यह है कि भारत ने एक बहुत ही कठिन लक्ष्य चुना है, जिसके लिए हमारे पास ज्यादा समय भी नहीं होगा। chandrayaan 3 के लैंडर और रोवर चंद्रमा के एक दिन ही चंद्रमा पर एक ही दिन काम कर पाएंगे और चंद्रमा पर एक दिन पृथ्वी के लगभग 14 दिन के बराबर होता है जब पृथ्वी पर सूर्य की किरणें पड़ती हैं। इसलिए आप तारीख और समय अब नोट करके रख लीजिए। 14 जुलाई यानी कल दोपहर 2:35 पर chandrayaan 3 मिशन लॉन्च होगा और इस लॉन्च के बारे में हर जानकारी, इसका लाइव टेलीकास्ट, इसके बारे में सारी डिटेल्स आप कल लगातार Aaj Tak पर देख पाएंगे। और कल रात को 9 बजे Black and White में आप इसका पूरा विश्लेषण भी देख पाएंगे। और भारत अंतरिक्ष के क्षेत्र में दुनिया के लिए कल के बाद एक और नई मिसाल बन जाएगा। चंद्रमा को पृथ्वी का एक उपग्रह माना जाता है, लेकिन इंसान चंद्रमा को अपने जीवन में इससे कहीं ज्यादा स्थान देता है। और भारत में तो चंद्रमा या चांद के कई रूप हैं और इंसान की शुरू से इच्छा रही है कि वो चांद पर जाए और इंसान ने हमेशा चांद के सपने देखे हैं अलग अलग रूप में। भारत में चांद से मुखड़े से लेकर चांद पर दाग की न जाने कितनी बातें की जाती हैं। हमारे देश में चांद बच्चों के लिए चंदा मामा है, तो प्रेमी प्रेमिकाओं के लिए चांद आज भी एक जुनून है। आज भी मोहब्बत में सबसे बड़ी कसम चांद तारे तोड़ लाने की ही खाई जाती है। और आपको बहुत सारे गाने भी हमारी फिल्मों में मिल जाएंगे जो मोहब्बत के चांद पर लिखे गए हैं। 1972 में एक फिल्म आई थी जिसका नाम था पाकीज़ा और उसका एक गाना बड़ा मशहूर हुआ था जिसके बोल हैं, चलो दिलदार चलो चांद के पार चलो। इसी तरह 2006 में एक और फिल्म आई थी जिसका नाम था फना और इसका एक बड़ा गाना हिट हुआ था जिसके बोल थे, चांद सिफारिश जो करता हमारी देता वो तुमको बता। ये गाना भी आपने बहुत सुना होगा। ये सब चांद पर लिखे गए गाने हैं और ऐसे आपको सैकड़ों हजारों चांद और शेर व शायरी जो है चांद पर लिखी गई मिल जाएगी। सिर्फ हिंदी भाषा में ही 1500 से ज्यादा ऐसे मशहूर गाने हैं जो चांद पर लिखे गए हैं। और ये चांद सिर्फ मोहब्बत का नहीं बल्कि ये चांद धर्मों के हिसाब से भी बटा हुआ है। कोई भी धर्म हो चांद के बिना पूरा नहीं होता। इस्लाम में इसे ईद का चांद कहते हैं, हिंदू धर्म में महिलाएं इसे करवा चौथ का चांद कहती हैं और ईसाई धर्म में चांद को ईसा मसीह का प्रतीक माना गया है। आज इलॉन मस्क से लेकर जेफ बेजोस तक कई उद्योगपति ऐसे हैं जो लोगों को चांद पर छुट्टी मनाने और चांद पर घर बसाने का सपना दिखा रहे हैं और ये सपने लोग करोड़ों रुपए में खरीद भी रहे हैं, क्योंकि चांद के लिए इंसान चांद भी तोड़कर ला सकता है। लेकिन बड़ी बात यह है कि हमारे देश के वैज्ञानिकों ने बहुत मेहनत की है, परिश्रम किया है और वो शायद इस बार सफल हो जाएंगे। लेकिन मेरा आपसे आज सवाल यह है कि क्या आप इन वैज्ञानिकों को अपना हीरो मानते हैं? क्या आप इन वैज्ञानिकों के नाम जानते हैं? क्या आप इन वैज्ञानिकों को पहचानते हैं? अगर आपको इनकी तस्वीर दिखाई जाए तो क्या पहचान लेंगे? लेकिन यकीन मानिए, यही हमारे देश के असली नायक हैं। इसलिए इन्हें जानिए, इन्हें पहचानिए और इन्हें सलाम कीजिए। और अब जल्दी से आपको फ्रांस लेकर चलते हैं, जहां आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का शानदार स्वागत हुआ। आज वो वहां पहुंचे हैं। प्रधानमंत्री मोदी फ्रांस और यूएई के 3 दिन के दौरे पर हैं और आज सबसे पहले वो फ्रांस की राजधानी पेरिस पहुंचे, जहां एयरपोर्ट पर उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित किया गया और फ्रांस की प्रधानमंत्री खुद उन्हें हवाई अड्डे पर लेने के लिए, रिसीव करने के लिए पहुंची। प्रधानमंत्री मोदी आज जब होटल पहुंचे तब उनसे भारतीय मूल के बहुत सारे लोग मिलने के लिए आए बड़ी संख्या में, और एक व्यक्ति ने यह भी पूछा कि मोदी जी आप बिना थके 20-20 घंटे काम कैसे कर लेते हैं। तो फ्रांस के दौरे की जो विस्तृत कवरेज है वो हम आपको लगातार दिखाते रहेंगे और कल हम आपको इसका विस्तार से एक विश्लेषण दिखाएंगे। अपने वो नहीं जो तस्वीरों में साथ खड़े हों, अपने वो होते हैं जो तकलीफों में साथ खड़े हों। नमस्कार।